Hello everyone and welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं सलोनी राजपूत, आपकी Maths टीचर, और आज की क्लास में मैं आपको पढ़ाने जा रही हूं एक बहुत ही नया टॉपिक जिसका नाम है drawing a bar graph. ये बिलोंग करता है आपके class 6 Maths के Chapter Data Handling से। सो, आज बेसिकली आज की क्लास में हम सीखने जा रहे हैं कि हम एक bar graph को किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। अब बहुत से लोगों के लिए ये शायद जो नाम मैं ले रही हूँ bar graph, ये नई कहानी लग रही होगी कि नया नया नाम है, क्या होता है इसका मतलब। पर जो बच्चे रोज हमारी क्लासेस अटेंड करते हैं उनको पता होगा कि मैं पहले भी bar graph का नाम ले चुकी हूँ। ये वर्ड bar graph मैं पहले भी यूज कर चुकी हूँ। इनफैक्ट हमारी जो सबसे पहली क्लास थी इस Chapter Data Handling की, वहां भी हमने क्या देखा था, सबसे पहले एक बिल्डिंग जैसी बनी देखी थी कलरफुल, सबसे पहली स्लाइड पे, और मैंने बोला था कि ये बिल्डिंग्स नहीं है, इसको बोलते हैं bar graph. तो उसी के बारे में और अच्छे से आपको आज बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि bar graph क्या होता है और कैसे उसको हम करते हैं ड्रॉ। उसके पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं कि पिछली क्लास में हमने अभी क्या खत्म किया है। पिछली क्लास में मैं आपको एक्सरसाइज 9.3 पढ़ा रही थी, उसमें सिर्फ तीन ही क्वेश्चन हैं, 1 2 3, तीनों क्वेश्चंस हमने पिछली क्लास में खत्म कर लिए थे। सो I hope आप लोगों का रिवीजन बहुत अच्छे से चल रहा होगा और यहाँ तक के सारे क्वेश्चंस आपने घर पे प्रैक्टिस कर लिए होंगे, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपके Maths में अच्छे मार्क्स आ जाएं, आप अच्छा स्कोर कर पाएं Maths में, आपको मैथमेटिक्स अच्छी लगे, उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा कमांड आपका कैलकुलेशंस पे होगा, उतनी ही इंटरेस्टिंग आपको Maths लगने लगेगी। आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर भी विजिट कर सकते हैं। वहां आपको सभी क्लासेस, क्लास फोर्थ से लेके क्लास ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के नोट्स और वीडियो लेक्चर्स एक प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में अरेंज मिल जाएंगे, जो आपकी पढ़ाई की जर्नी को और आसान बना देंगे। तो magnetbrains.com पर जरूर विजिट करके देखें। चलिए, काफी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। अब फाइनली हम अपना टॉपिक शुरू कर सकते हैं और टॉपिक हमारा है drawing a bar graph. 9.3 exercise के जस्ट बाद ही दिया है, क्योंकि बहुत से बच्चे बोल रहे थे कि मैम 9.4 एक्सरसाइज आपने शुरू नहीं की। सो, अगर आपको चाहिए कि 9.4 एक्सरसाइज आपको बहुत अच्छे से समझ में आए, उसके लिए ज़रूरी है bar graph समझना। यस, हम जब भी कोई नई एक्सरसाइज के क्वेश्चन करते हैं, आपने देखा होगा पहले हम कुछ कंसेप्ट पढ़ते हैं। कंसेप्ट क्या होता है? कोई नई चीज़ें हम सीखते हैं, फिर वो जब चीज़ें सीखते हैं उसके बाद हम एक या दो एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं कि उसके ऊपर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, और फिर हम आते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चन पे। सो that अब एक्सरसाइज में जो भी क्वेश्चन होंगे वो इस कंसेप्ट और इससे के रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हमने सॉल्व किए वैसे ही होंगे।
आया समझ में आपको ये बात? तो यहाँ पर एक्चुअली क्या लिखा हुआ है आपकी बुक में drawing a bar graph topic के अंदर, पहले हम वो देख लेते हैं, फिर कुछ और एक्स्ट्रा एग्जाम्पल्स के थ्रू मैं आपको और एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश जरूर करूंगी। तो सबसे पहले मेरे साथ रीड करना शुरू करिए। लिखा है, recall the example where Ronald had prepared a table representing choice of fruits made by his classmates. क्या लिखा है? रिकॉल करो यानी कि याद करो जो एक एग्जाम्पल दिया था सेक्शन 9.3 में, यहीं पे थोड़े पहले हमने एक एग्जाम्पल दिए देखा था जहां पे रोनाल्ड ने क्या किया था, represent prepared a table representing choice of fruits. जब हमने Chapter में शुरुआत में देखा था कि एक टेबल बनाई थी हमने, उस टेबल में हम क्या देख रहे थे, चॉइस ऑफ फ्रूट्स को रिप्रेजेंट किया गया था बाय his classmates. यानी कि मेरी क्लास में अगर 10 बच्चे हैं तो वो बता दूं मैं कि 2 बच्चों को एप्पल पसंद है, 3 बच्चों को गुआवा पसंद है, 4 बच्चों को पाइनएप्पल पसंद है एंड सो ऑन। तो इस टाइप का किसने टेबल बनाई थी, रोनाल्ड ने टेबल बनाई थी। Let us draw a bar graph for this data. तो बोल रहे हैं कि चलिए उस टेबल के लिए हम एक्चुअली क्या करें, bar graph ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले एक झलक दिखला देती हूं मैं आपको कि bar graph दिखता कैसा है। कुछ इस तरह की जो इमेज आपको देखने मिलेगी उसी को हम बोलते हैं bar graph. सबसे अच्छा एग्जाम्पल कि अब इसको bar graph ही क्यों बोल रहे हैं हम, तो ये जो बी ए आर बार लिखा हुआ है ना, इसका पता है क्या मतलब होता है? मिल्की बार चॉकलेट खाई है आपने? अब वो जो मिल्की बार चॉकलेट होती है वो कैसे हमको मिलती है, उसका जो पीस का शेप होता है कुछ इस तरीके से, इस शेप को ही हम क्या बोलते हैं, इस शेप को ही हम बोलते हैं बार। आया समझ में? तो इस शेप में अगर ग्राफ बन रहा है, अब दोनों हो सकता है, ये जो बार्स हैं ये हॉरिजॉन्टल रखे हो सकते हैं इस तरीके से, या वर्टिकल रखे हो सकते हैं इस तरीके से। तो ये होते हैं बार्स। क्लियर कहानी? कोई भी सिर्फ मिल्की बार चॉकलेट ही नहीं, किटकैट आती है उसमें बहुत सारे बार्स होते हैं, उसका एक एक टुकड़ा इस तरीके का हम तोड़ तोड़ के खाते हैं, राइट। तो ये जो शेप होता है इसी को हम बी ए आर बार बोलते हैं। और ग्राफ का मतलब क्या होता है कि किसी फोटो के थ्रू हम उस किसी चीज को कर रहे हैं रिप्रेजेंट। तो इन बार्स के थ्रू, बार्स का फोटो बना के हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं किस चीज को, कि कितने बच्चों को कौन सा फ्रूट पसंद है। तो ये चीज हम बहुत तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Chapter के शुरुआत में भी मैंने बताया था, रिप्रेजेंट यानी कि बताने के बहुत से तरीके होते हैं। या तो नॉर्मली आप सीधे सीधे बोलते जाओ कि 3 बच्चों को क्या पसंद है, एप्पल पसंद है, 4 बच्चों को गुआवा पसंद है एंड सो ऑन। या आप क्या करो, एक टेबल में लिख दो उसको, ठीक है, तो लिख के आप बता सकते हो। या फिर आप क्या करो, एक ग्राफ बना दो।
बताया जाता है कि कुछ कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे होते हैं, कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जहां पे आप अगर टेबल बना रहे हो तो वो बहुत ही लेंदी प्रोसेस हो जाती है, टेबल बहुत बड़ी बनती है, हमारा बहुत टाइम चला जाता है उस टेबल को रीड करके उस पूरी प्रोसेस को समझने में। वहीं अगर हम उस चीज़ का ग्राफ बना दें तो वो जो हमारे समझने का टाइम है, यानी कि फॉर एग्जांपल हम और आपको तो पता है कि कितने बच्चों को कौन से फ्रूट्स पसंद हैं, वो हमें ये ग्राफ बता रहा है, पर कोई एक थर्ड पर्सन आ जाए, आपने अपनी फाइल दे दी अपने बड़े भाई या छोटे भाई को, ठीक है, यानी कि जो आपके क्लास के नहीं हैं या फिर ऐसे किसी को जिन्होंने अभी तक ये पढ़ा नहीं है, तो ग्राफ ऐसा बना होना चाहिए या उस इंफॉर्मेशन को इस तरीके से लिखा होना चाहिए कि कोई एक नया पर्सन अगर उसको पढ़ रहा है तो कम से कम टाइम में उसको अच्छे से अच्छे से वो चीज़ समझ में आ जाए, कोई कंफ्यूजन ना हो। जैसे कि यहाँ पे जो ग्राफ है, सबसे पहले मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि कभी भी हमको ग्राफ बनाना है, ग्राफ पेपर्स हमें दिए होते हैं, अगर नहीं दिए नॉर्मली अभी हम बना रहे हैं तो एक हमको इस तरीके से वर्टिकल लाइन खींचनी होती है, वर्टिकल मतलब इस तरीके से हाइट वाइज लाइन, और एक लाइन हमें खींचनी होती है इस तरीके से हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल मतलब इस तरीके से लेटी हुई है ना। तो एक ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने खींच ली, एक वर्टिकल लाइन खींच ली, इसी तरीके से दोनों एक पॉइंट पे आके क्या होंगी, मीट करेंगी, मिल जाएंगी। यहाँ जहां ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन मिलेंगी ये कहलाता है ओरिजिन, बोल सकते हो आप कि यहाँ से शुरू हुई, ये हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ से शुरू हुई, ये वर्टिकल लाइन यहाँ से शुरू हुई, ठीक। जीरो से रिप्रेजेंट कर दो उसको। अब जीरो के बाद क्या है, एक एक यूनिट पे आप कुछ भी ले सकते हो, वन वन सेंटीमीटर पे आप डिवीजन कर सकते हो, one one centimetre, two two centimetre, आपकी मर्जी है, ठीक है। मैंने जीरो से शुरू किया, वन सेंटीमीटर पे वन मार्क कर दिया, फिर और वन सेंटीमीटर लिया, टू मार्क कर दिया, इसी तरीके से three, four, five, six, seven, eight, ऐसे हम आगे मार्क कर सकते हैं। ध्यान रहे कि ये जो डिवीजन है, ये जो हम दूरी ले रहे हैं, ये सब सबकी बराबर होना चाहिए दूरी। क्लियर? आगे हम बढ़े हॉरिजॉन्टल लाइन पर, तो हॉरिजॉन्टल लाइन पे हम क्या लेंगे, कोई एक स्टैटिक चीज लेंगे। स्टैटिक चीज मतलब जो ज्यादा चेंज ना हो रही हो। मोस्टली हम यहाँ पे ऐसी चीज लेते हैं जो चेंज ना हो, जैसे कि यहाँ लिए हैं फ्रूट्स, अब बनाना है तो बनाना ही है, वो चेंज हो गया, एप्पल तो बन नहीं जाएगा, राइट right? जबकि यहाँ पर हम वर्टिकल लाइन पर कौन सी चीजें लेते हैं जो रैपिडली चेंज हो रही हो, यानी कि वन है, कभी टू है, कभी थ्री है, कभी फोर है, तो इससे रिप्रेजेंटेशन काफी इजी हो सकता है, हो जाता है। जैसे कि यहाँ बना है बनाना, यानी कि एक ग्राफ इनने बनाया बनाना का, तो अब ये बनाना का ग्राफ है, ये कितने ऊपर तक लेके गए हैं, ये बार देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ से एट की हाइट तक लेके गए हैं, है ना, एट तक पहुंच रहा है। वही ये जो ऑरेंज वाला था ये कहाँ तक पहुंचा था, इसको देखो, ये थ्री तक ही पहुंचा।
एप्पल वाला देखो कहाँ तक पहुंचा है, एप्पल वाला पहुंचा है फाइव तक, और गुआवा वाला कहाँ पहुंचा है, गुआवा वाला पहुंचा है फोर तक। आई बात समझ में, कौन सी चीज कितने नंबर तक पहुंची है? तो अब ये मेरे को कैसे पता चलेगा कि बनाना वाला जो बार है वो मेरे को एट तक पहुंचाना है या ऑरेंज वाला बार है वो मेरे को थ्री के तक ऊपर तक पहुंचाना है, कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा जो इंफॉर्मेशन गिवन होगी हमें उससे। जैसे कि यहाँ पे देखिए ऑलरेडी टेबल दी हुई है, यहाँ इस टेबल में देखो लिखा है name of fruit banana, number of student eight, यानी कि आठ बच्चे ऐसे हैं जिनको कौन सा फ्रूट पसंद है, बनाना फ्रूट पसंद है, राइट। तो इस वजह से जब मैं ग्राफ बनाऊंगी, bar graph बनाऊंगी, तो बनाना वाला जो बार बनाऊंगी मैं वो कहां तक बनाऊंगी, एट तक। फॉर एग्जाम्पल यहाँ एट है, इसको और ऊपर कर लो, एट तक जब तक ना पहुंचे, इस तरीके से मैं बना दूंगी उसका ग्राफ। थोड़ी थोड़ी बात समझ में आई। अब ध्यान रहे कि ये जितना चौड़ा रखा है एक बार, है ना, जरूरी नहीं है इतना ही चौड़ा हो, और चौड़ा कर सकते हैं, ये बिल्कुल हम पे डिपेंड करता है। आप इतने मोटा मोटा बार बना दीजिए, है ना, जरूरी नहीं है इतना बनाओ, और पतला भी बना सकते हो। आप क्या करो, ऐसे बिल्कुल पतला सा बना दो। बस ध्यान ये रहे कि अगर आपने जितनी चौड़ाई इसकी रखी है, जितना मोटा इस बार को किया है, उतने ही मोटे बाकी के भी बार हों। तो मोस्टली सजेस्ट किया जाता है क्या कि यहाँ पे भी कुछ मार्किंग्स होती हैं, है ना, इस तरीके से मार्किंग्स होती हैं, तो या तो आप एक एक सेंटीमीटर्स की लाइन खींच लो, ठीक है। अब जब लाइंस खींच ली आपने एक एक सेंटीमीटर की, तो आप क्या करो, एक पहले वाले इस लाइन से पहुंचाओ, एट तक पहुंचाया, दूसरी लाइन पे ले जाओ वहीं एट तक, और ये एक आपका बनाना वाला बार क्या हो गया, कंप्लीट। तो इससे क्या हुआ, ये जो इसकी चौड़ाई थी ये डिफाइन हो गई इसकी वृत्त के, यहाँ से यहाँ तक सिर्फ हमें एक यूनिट की वृत्त लेनी है। अब दूसरा जब हम बनाएंगे ऑरेंज वाला, तो ऑरेंज वाला हम यहीं से शुरू कर सकते हैं। अब ऑरेंज पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं, ऑरेंज के नीचे लिखा हुआ है यहाँ पे थ्री टेबल में, तो हम ऑरेंज वाला कहाँ तक ले जाएं, यहाँ से लेके ये जो थ्री चल के आ रहा है यहाँ तक ले जाऊं, तो ये क्या हो जाएगा, ऑरेंज वाला। ऐसा करेंगे, आप कहोगे मैम यहाँ तो बनाना और ऑरेंज के बीच में थोड़ा सा गैप है, और जब हमने बनाया तो बनाना और ऑरेंज के बीच गैप ही नहीं आ रहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर आप गैप नहीं दे रहे तो वो bar graph नहीं कहलाएगा। याद रहे हमेशा bar graph में दो बार्स के बीच में क्या होता है, गैप होता ही होता है। ये बात हमको ध्यान रखनी है, नहीं तो वो अगर हम गैप नहीं देंगे तो bar graph की जगह वो कुछ और बन जाएगा। अब आप एक यूनिट में ये बना दिया, एक यूनिट का गैप कर दो और यहाँ से शुरू करो। अब यहाँ से मैं देखिए यहाँ थ्री की हाइट तक आई, और अगले यहाँ तक कर दिया। तो ये किसका हो गया? थ्री का। तो थ्री का कौन है? ऑरेंज। तो ये ऑरेंज वाला हो गया, ये बनाना वाला था। नेक्स्ट आया एप्पल। एप्पल कितने बच्चे पसंद कर रहे हैं? पांच बच्चे पसंद कर रहे हैं। फिर से एक का गैप छोड़ा मैंने, अब इसको कहां तक ले जाऊंगी? फाइव की हाइट तक। तो ये क्या हो गया आपका? एप्पल हो गया। ठीक, अब एप्पल के बाद नेक्स्ट क्या आया? गुआवा। गुआवा की हाइट कितनी है? फोर है। तो गुआवा के लिए हम कहां पहुंचेंगे? यहां पर। तो ये क्या हो गया आपका? गुआवा। तो हमने क्या किया, बिल्कुल देखिए एक एक यूनिट का गैप छोड़ते गए, बाकी एक एक यूनिट की वृत्त से हर एक ग्राफ हमने यहाँ पे बार बना लिया। तो यही क्या कहलाता है आपका? bar graph कहलाता है। बहुत इजी है, राइट? इतना भी इजी नहीं है ये, तो अभी मैंने समझाया है, इसमें अभी और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो हमको याद रखने रहते हैं। कैसे कि अभी तो क्या हुआ, सिर्फ इतना ही डेटा था कि आठ लोगों को बनाना पसंद है, तीन लोगों को ऑरेंज पसंद है, five people like apple and four students like guava. क्या होता अगर इसी में एक डेटा ऐसा आ जाता कि ये सिर्फ क्लास की बात नहीं कर रहे होते, ये पूरे स्कूल की बात कर रहे होते। अब एक क्लास में तो चलो लिमिटेड स्टूडेंट है, पूरे स्कूल में तो बहुत सारे स्टूडेंट होंगे। अगर हम पूरे स्कूल के बच्चों को एक साथ इकट्ठा करें तो तो हो सकता है ये वैल्यूज और बढ़ जाती। ये एट की जगह क्या हो जाता, एट्टी हो जाता, ये थ्री की जगह थर्टी, ये फाइव की जगह फिफ्टी, ये फोर की जगह फोर्टी। ऐसा भी तो हो सकता था कि अस्सी बच्चों को बनाना पसंद है, तीस बच्चों को ऑरेंज पसंद है, पचास को एप्पल और चार चालीस को गुआवा पसंद है। तो फिर हमें ये ग्राफ कितने ऊपर तक ले जाना पड़ता अगर हम ऐसे वन टू थ्री फोर लिखते। अभी तो सिर्फ टेन हुआ है, टेन के बाद फिर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन ऐसे करते करते एट जीरो एट्टी तक पहुंचने में बोर्ड पे ही जगह नहीं रहेगी मेरे, आपके कॉपी में तो दूर की बात है। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनो, जब ये वैल्यूज बड़ी बड़ी हो जाएंगी तो हम इनको वन टू थ्री फोर नहीं लेंगे। फिर हम क्या करेंगे, हम यहाँ से शुरू करेंगे, टेन से शुरू कर सकते हैं। इसको टेन मान लो, इसको twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred. तो इसमें क्या हुआ, फिर से छोटी सी जगह में पूरा ग्राफ हमारा कंप्लीट हो गया। एट्टी के लिए हमें वन से एट्टी तक नहीं जाना पड़ा। तो ये मैं कर क्या रही हूँ, कभी वन टू थ्री फोर लिख रही हूँ, कभी टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी लिख रही हूँ। यही चीज कहलाती है आपकी स्केल। हमने कुछ क्वेश्चन भी करे हैं पहले स्केल वाले। स्केल का मतलब है कि आप कितनी दूरी को किसके बराबर मान रही हो।
क्योंकि अगर 80 लोगों को हमें रिप्रेजेंट करना है और 1 से 80 तक तो नीचे से बहुत ऊपर तक जाएगी लाइन, बहुत जगह चाहिए, इतना पेपर नहीं होता हमारे पास। तो उस केस में हम क्या कहते हैं कि ये जो हमने एक एक यूनिट ली है, एक यूनिट का मतलब है ये एक एक डिस्टेंस है ना, यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, हर दो नंबर के बीच का डिस्टेंस। तो इसका मतलब होता है एक यूनिट। और एक यूनिट हमने लिया है तो हम क्या कहेंगे, ये देखिए, हम कहेंगे कि एक यूनिट को अगर हमने वन टू थ्री फोर लिया है तो हम बोलेंगे एक एक का डिफरेंस लिया है, यहाँ से यहाँ तक वन, फिर यहाँ से यहाँ तक टू, मतलब वन और हो गया होगा तो नीचे से वहां तक टू है। तो हम बोलेंगे कि हमने एक यूनिट को एक स्टूडेंट के बराबर माना है। ये नंबर्स क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। वहीं अगर मैं इसको टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी लेती तो मैं क्या कहती कि मैंने यहां से यहां तक एक यूनिट को यानी कि एक गैप को टेन पहुंच गया और यहाँ शुरू होता है जीरो से, तो जीरो से टेन मतलब दस स्टूडेंट्स, दस दस स्टूडेंट के गैप से लिया है। तो ये कहलाता है स्केल। ये बहुत अच्छी तरीके से आपके बुक में भी लिखा है, मैं आपको रीड करके बता देती हूँ। लिखा हुआ है यहाँ पे कि first of all draw a horizontal line and vertical line. बोल रहे हैं कि अगर आपको bar graph ड्रॉ करना है तो सबसे पहले आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी और एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना, ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी, इस तरीके से वर्टिकल लाइन हो जाएगी, दोनों जहां मिलेंगे वो ओरिजिन कहलाएगा। इसको जीरो ओ इनसे रिप्रेजेंट करते हैं। Next, on the horizontal line, we will draw bars representing each fruit on vertical line. We will write numerals representing number of students. बोल रहे हैं कि हम हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्या करेंगे, फ्रूट्स के बार बनाएंगे, है ना। यहाँ पे इस लाइन पे जो भी चीज है वो क्या रिप्रेजेंट करेगी, फ्रूट्स को। तो इन्होंने क्या किया, कुछ बार बना दिए कुछ इस तरीके से। ये बनाना का हो गया, है ना, फिर एक और हो गया एप्पल का, ऑरेंज का, गुआवा का, है ना, कुछ इस तरीके से, ठीक है। उन्होंने कहा कि हॉरिजॉन्टल लाइन पे हम इस तरीके से बार बनाएंगे और वो जो बार है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्या बता रहे हैं, फ्रूट्स बता रहे हैं अलग अलग। और वर्टिकल लाइन पे हम क्या करेंगे, न्यूमरल्स लिखेंगे, यानी कि नंबर्स लिखेंगे, और वो नंबर हमें क्या बता रहा होगा, किस चीज के नंबर होंगे, वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे वो। यानी कि अगर मैं यहाँ पे लिख रही हूँ वन यानी कि एक स्टूडेंट, टू यानी कि दो स्टूडेंट, थ्री यानी कि तीन student, four student, five student, six student, seven student, eight student and so on.
ठीक, अब जो चीज़ ये बता रहा है उसको हमें यहाँ लिखना पड़ता है, यानी कि ये जो यहाँ हमने लिख दिया इस तरीके से फ्रूट के आप यहाँ चल रहे हो, इस लाइन पे जो भी खड़ा है ये कौन है, फ्रूट्स है। वहीं इधर ये जो नंबर लिखे हैं ये क्या हो जाएंगे आपके, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। तो अब सबको पता चल जाएगा कि अच्छा ये जो वर्टिकल लाइन पे चीजें लिखी हैं वो कौन है, स्टूडेंट्स हैं। अगर फाइव है यानी कि फाइव स्टूडेंट्स की बात चल रही है। समझ में आई बात? आगे देखो क्या लिखा है, Let us choose a scale. बहुत इंपॉर्टेंट बात कि चलिए अब एक स्केल चूज करते हैं हम। It means we first decide how many student will be represented by unit length of a bar. बोल रहे हैं एक स्केल चूज करना है, यानी कि हमको क्या पता करना है, हमको ये पता करना है कि ये जो बार की लंबाई है, लेंथ है, ये बार देखो ये वाला छोटा है, ये बहुत बड़ा है, हाइटेड है, ये और बड़ा है, ये इससे थोड़ा छोटा है। तो इनकी हाइट का क्या मतलब है कि एक यूनिट लेंथ, अब हो सकता है यहाँ मैंने जीरो से शुरू किया और ये वन सेंटीमीटर की लाइन पे मैंने वन लिख दिया, तो यानी कि ये अगर बार की इतनी लेंथ है तो ये कितने बच्चों को बता रही है, ये हम चूज करेंगे। अगर हमारे पास वन से टेन तक में बच्चे खत्म हो रहे हैं तो, तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स ले लो। अगर बच्चे हैं एट्टी नाइन्टी हंड्रेड तो इनको टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी ऐसे ले लो। हम पे डिपेंड करता है, जरूरी नहीं है इसको वन टू थ्री फोर ही लेना है, आप टू फोर सिक्स एट टेन ऐसे ले सकते हो, आप one three five seven nine eleven ऐसे ले सकते हो, आप टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी ऐसे ले सकते हो। रूल है क्या कुछ? वैसे रूल कुछ नहीं है, बस ध्यान रहे कि आप ये जो भी नंबर लिख रहे हो ना वो एक पैटर्न में लिखा होना चाहिए। अब वो पैटर्न का क्या मतलब है? पैटर्न में एक मतलब पर्टिकुलर गैप, जैसे कि यहाँ one two three four five six, यानी कि एक एक नंबर बिल्कुल लगातार नंबर लिखे हैं, कुछ नंबर नहीं छूटे। वहीं अगर मैं इसको टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी कर दूं, यानी कि दस दस के अंतर से लिखे हैं, टेन के बाद सीधा ट्वेंटी लिखा है, फिर सीधा थर्टी लिखा है। ऐसा होना चाहिए कि हर नंबर के बीच जितना गैप छोड़ रहे हो वही हमेशा होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि यहाँ आपने लिखा वन, फिर यहाँ लिख दो थ्री, फिर यहाँ लिख दो फोर। अब आपको वन से थ्री के बीच टू छूट गया और थ्री से फोर के बीच तो कुछ छूटा ही नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा फिर। यानी कि नंबर्स आप इवन नंबर्स लेना है सिर्फ तो इवन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। ऑड नंबर्स लेना है आपको ऑड ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। वन के बाद आप सीधा थ्री ले लो, फिर सीधा फाइव ले लो, फिर सेवन ले लो, नाइन ले लो, इलेवन ले लो। अब पता है कि वन के बाद थ्री है, थ्री के बाद फाइव है, फाइव के बाद सेवन, सेवन के बाद नाइन, यानी कि एक एक नंबर छोड़ छोड़ के लिखा है।
ठीक है, तो यहाँ पे हम अपनी नीड के हिसाब से क्या करते हैं, स्केल चूज करते हैं कि हमको ये बनाना के लिए आठ बच्चों को रिप्रेजेंट करना है, तो एट मेरा यहाँ पे भी आ सकता है, सीधा जीरो से एट ही लिख लेती मैं, लेकिन फिर एट के बाद एट और छोड़ो तो सिक्सटीन आता, सिक्सटीन तो है ही नहीं है, है ना। तो जब कम नंबर है तो सीधा वन से शुरू करो, वो सबसे इजी होता है। जब थोड़े बड़े नंबर हैं तो कुछ कुछ नंबर छोड़ छोड़ के लिख लो। बस ध्यान रहे कि अगर वन के बाद सीधा थ्री है, यानी कि टू को छोड़ दिया, एक नंबर को छोड़ दिया, तो थ्री के बाद एक नंबर को छोड़ के आपको फाइव लिखना पड़ेगा, फाइव के बाद एक नंबर को छोड़ के आपको सिक्स को छोड़ के सेवन लिखना पड़ेगा, है ना। ये चीज ध्यान रहे। तो ये होता है स्केल चूज करना। तो उन्होंने बोला है फर्स्ट हम ये डिसाइड करेंगे कि how many student will be represented by unit length of a bar, कि एक बार की यूनिट लेंथ यानी कि इतनी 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 लंबाई कितने बच्चों को रिप्रेजेंट कर रही है, तो एक एक स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर रही है, वो यहाँ पे हम लिखते हैं। ये हो गया एक स्टूडेंट, फिर ये दो स्टूडेंट, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात और यहाँ आठ, यहाँ पे खत्म हो गया। यानी कि टोटल बनाना में कितने स्टूडेंट आ गए, आठ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको बनाना पसंद है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर आपने ये नहीं लिखी, यही होता है स्केल, तो आपका आधा नंबर पक्का पक्का कट जाएगा, भले ही आपने पूरा सही बनाया है, क्योंकि हमें बताना पड़ेगा ना कि हम एक यूनिट लेंथ को एक स्टूडेंट मान के चल रहे हैं। समझ गए? फिर हम बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इवेंचुअली आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो बोल रहे हैं यहाँ पे, here we take one unit length to represent one student only, we get a bar graph as shown in the figure. यहाँ पे हमने क्या किया है इन लोगों ने, एक यूनिट की लेंथ को, अब एक यूनिट का क्या मतलब है, एक सेंटीमीटर हो सकता है, एक मिलीमीटर हो सकता है, एक मीटर हो सकता है, एक किलोमीटर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वन यूनिट का मतलब कि जो भी यूनिट आप यूज कर रहे हो, मिलीमीटर, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, जो भी यूज करना है, है ना। तो इसलिए यूनिट लिख दिया उसमें, सेंटीमीटर मीटर नहीं लिखा। अब आप इसको एक एक सेंटीमीटर पे बना लो, अगर आप वहां रोड पे बना रहे हो तो एक एक मीटर पे बना लो, बहुत बड़ी जगह है आपके पास तो आप एक एक किलोमीटर पे बना लो, है ना। अब कॉपी तो हमारी छोटी होती है तो एक एक सेंटीमीटर पे आप ये गैप बना सकते हो, तो आप बोल सकते हो वन सेंटीमीटर की जो लेंथ हमने यहाँ ली है वो वन स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर रही है। यानी कि आपका जो बनाना का जो है बार वो एट तक पहुंच रहा है, तो यानी कि इसका क्या मतलब है, ये एट एट स्टूडेंट्स है। अगर आपका ऑरेंज वाला बार थ्री तक पहुंच रहा है, मतलब थ्री स्टूडेंट्स को ऑरेंज पसंद है। अगर आपका एप्पल वाला जो बार है वो कितनी लंबाई पे पहुंच रहा है, देखो फाइव पे, यानी कि फाइव स्टूडेंट्स को एप्पल पसंद है। आपका गुआवा वाला बार कहाँ पहुंच रहा है, फोर पे, यानी कि फोर स्टूडेंट्स लाइक गुआवा। ये बात क्लियर हुई सबको? चलिए आगे बढ़ें। सो ये मोस्टली हमारा ग्राफ खत्म हो गया, ऐसा ही दिखता है हमारा ग्राफ। अब यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है, एग्जाम्पल नंबर टेन आपके Class 6 Maths एनसीईआरटी के पेज 200 पर। अब इसमें हमें वही ग्राफ बनाना है, टेबल दी हुई है, तो एक बार इसको आप अपने घर पे ट्राई कर लीजिएगा। मैं आपको एक दो और एग्जाम्पल दे देती हूँ कि जिससे आपको थोड़ा सा ये चीज़ और क्लियर हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ मैंने आपको एक टेबल बना दी है, एक मैं टेबल बना देती हूँ, कुछ भी हो सकती है वो टेबल। यहाँ पे हम लिख देते हैं number of people, number of person, और यहाँ लिख देते हैं हम their favourite place. ठीक है, कितने लोग हैं और उनकी कौन सी जो प्लेस है वो फेवरेट है, है ना, कुछ भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करें, कुछ कॉलम बना लें। मैं लिख दूंगी यहाँ पे कि टेन पीपल हैं, दस लोग ऐसे हैं जिनको कौन सी प्लेस पसंद है, भोपाल पसंद है। ठीक है, उसके बाद पंद्रह लोग ऐसे हैं जिनको क्या पसंद है, इंदौर पसंद है। फिर बीस लोग ऐसे हैं जिनको क्या पसंद है, बीस लोगों को, बीस लोगों को क्या पसंद है, भोपाल हो गया, इंदौर हो गया, कोई दूसरी प्लेस ले लो आप, है ना, नॉर्मली दिल्ली ले लो, दिल्ली पसंद है। वहीं और कोई ले लो आप, ट्वेंटी फाइव पीपल ऐसे हैं जिनको क्या पसंद है, पच्चीस लोगों को पसंद है क्या, मुंबई। तो ये क्या हो गया, एक मेरे को मिल गई जगह मिल गई है यहाँ पर कि कितने लोगों को क्या चीज जो है वो पसंद है। दस लोगों को भोपाल, पंद्रह को इंदौर, बीस लोगों को दिल्ली पसंद है, पच्चीस लोगों को मुंबई। अब इसका मुझे बनाना है bar graph. तो मैं क्या करूंगी, सबसे पहले वही हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस बनाऊंगी। ठीक, अब हॉरिजॉन्टल लाइन पे मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, स्टैटिक चीज जो चेंज नहीं हो रही है, जैसे कि भोपाल, इंदौर, दिल्ली, मुंबई, ये चेंज नहीं हो रहे, नंबर चेंज होते हैं, तो नंबर हम कोशिश करते हैं कि इस वर्टिकल लाइन पर लें। तो फिर क्या होगा, यहाँ पर हम यहाँ लिख देंगे बार्स, यहाँ पे प्लेसेस लिख देंगे अपन, ठीक, और यहाँ क्या लिख देंगे, नंबर ऑफ पर्सन्स। ठीक, अब यहाँ पे आ गए आपके प्लेसेस, यहाँ आ गए नंबर ऑफ पर्सन्स। अब आपको करना क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं बताना चाह रही हूँ वो ये बताना चाह रही हूँ, आपका स्केल आप कैसे लोगे। स्केल लेने के लिए मोस्टली आपको क्या करना है, स्केल लेने के लिए अब यहाँ आप वन टू थ्री फोर नहीं लोगे, आप क्या लोगे, टेन, fifteen, twenty, twenty five and so on, ताकि आपका जो भोपाल वाला ग्राफ है वो टेन पे बन जाए, इंदौर वाला फिफ्टीन तक बन जाए, फिर दिल्ली वाला ट्वेंटी तक बन जाए, मुंबई वाला ट्वेंटी फाइव तक बन जाए। इस तरीके से जो हमारी प्रोसेस है वो चलेगी। तो आज की क्लास अपन फिलहाल यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगली क्लास में जो मैं है आपको एग्जाम्पल टेन जो है वो करवाऊंगी शुरू। Thank you so much, bye bye.